Good morning students, मैं आपका फिजिक्स टीचर Mukesh kumar. आज मैं बच्चों some important some important definition related to spherical mirror के बारे में आपको आज मैं जानकारी दूँगा। बच्चों, जो some important definition related to spherical mirrors हैं वो मैंने शो कर दिया है। फर्स्ट हेडिंग है पोल मीन्स ध्रुव, second centre of curvature means वक्रता केंद्र, थर्ड नंबर है प्रिंसिपल एक्सिस मीन्स मुख्य अक्ष, प्रिंसिपल एक्सिस मीन्स मुख्य अक्ष। फोर्थ नंबर हेडिंग जो है रेडियस ऑफ कर्वेचर मीन्स वक्रता त्रिज्या। फाइव नंबर जो हेडिंग है प्रिंसिपल फोकस मीन्स मुख्य फोकस। सिक्स नंबर जो हेडिंग है फोकल लेंथ मीन्स फोकस दूरी। Now we understand this heading by diagram. बच्चों, ये जो दो डायग्राम देख रहे हो, टू डायग्राम जो मैंने शो कर दिया है, फर्स्ट जो है कॉनकेव मिरर का है। किस मिरर का है डायग्राम? कॉनकेव। जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कॉनकेव और कॉन्वेक्स मिरर के डायग्राम के बारे में डिटेल थोड़ा इसके बारे में जानकारी दिया था, तो वो, वो यहाँ पर इसका वर्क है। अब हम इस वर्क को समझेंगे क्या है। और ये सेकंड वाला जो है बच्चों, ये कॉन्वेक्स है। अंडरस्टैंड? यस, ओके। बच्चों, अब हम इसमें समझेंगे, ये पी जो है पोल है, एफ जो है प्रिंसिपल फोकस है, सी जो है सेंटर ऑफ कर्वेचर है, और ये जो लाइन जो जा रही है सी से पी पॉइंट तक जो मीट कर रही है, इस लाइन को हम प्रिंसिपल एक्सिस कहते हैं। क्या बोलेंगे? Principal axis. Same this condition follow as convex mirror. और ये बच्चों ये भी समझेंगे थोड़ा कि ये जो सी से पी तक की जो डिस्टेंस कवर किया है ये रेडियस ऑफ कर्वेचर है, और ये एफ से पी तक पॉइंट का जो डिस्टेंस कवर किया है ये स्मॉल एफ जो है वो क्या है? फोकल लेंथ है। अंडरस्टैंड? सेम This is follow as convex mirror. यही जो है कॉन्वेक्स कॉनकेव मिरर में सेम यही कंडीशन जो है कॉन्वेक्स मिरर में है। जैसे ये P, P means pole, F principal focus, C centre of curvature, centre of curvature. ये लाइन जो है स्ट्रेट जो लाइन जो जा रही है इसको हम क्या कहेंगे? प्रिंसिपल एक्सिस। क्या बोलेंगे? प्रिंसिपल एक्सिस। क्या बोलेंगे? Principal axis. और ये P से जो F तक की जो डिस्टेंस है उसको क्या बोलेंगे? Focal length. और P से जो C तक की जो डिस्टेंस है उसको बोलेंगे R। उसको क्या बोलेंगे? R। R means radius of curvature. Understand? अब बच्चों पोल से लेकर फोकल लेंथ तक की जो डिफिनेशन है उसको हम डिटेल में अब समझेंगे। अंडरस्टैंड बच्चों? First heading pole. Pole means ध्रुव। इसकी जो डिफिनेशन है, the central point of the reflecting surface of the mirror is called pole of the mirror. बच्चों गोले का, अ, दर्पण की, सॉरी, दर्पण की परावर्तक सतह के मध्य बिंदु को ध्रुव कहते हैं। जो मिरर है उसकी रिफ्लेक्टिंग सरफेस जो है उसकी जो मेन पॉइंट है, जो सेंट्रल पॉइंट है, उसको क्या बोलेंगे? पोल बोलेंगे, ध्रुव बोलेंगे। पोल को it is denoted by P, इसको पी से डिनोट करेंगे, जैसा कि मैंने अभी डायग्राम के मीडियम से आपको बताया। अंडरस्टैंड? नेक्स्ट हेडिंग है बच्चों सेंटर ऑफ कर्वेचर। इसकी जो डिफिनेशन है, the centre of curve, the centre of the sphere of which, of which the mirror is a part, the mirror is a part is called the centre of curvature, the centre of curvature. बच्चों this means गोले का केंद्र, गोले का केंद्र जिसका दर्पण एक भाग होता है उसे वक्रता केंद्र कहते हैं, उसे वक्रता केंद्र कहते हैं। जैसे जो मैंने बताया, जैसे मान लीजिए ये मिरर है और मिरर का जो एक भाग है, ये पॉइंट जो यहाँ से जो मिरर है इसका जो भाग है हाफ वाला, वो क्या कहलाएगा? सेंटर, सेंटर ऑफ कर्वेचर, यानी सेंट्रियल जो पॉइंट है। अंडरस्टैंड? इस, अ, सेंटर ऑफ कर्वेचर को इट इज, अ, सी से डोनेट किया जाता है, यानी it is donated by C, इसे हम सी से डोनेट करते हैं। ओके, अंडरस्टैंड? नेक्स्ट हेडिंग है बच्चों प्रिंसिपल एक्सिस। नेक्स्ट हेडिंग है प्रिंसिपल एक्सिस। इसकी डिफिनेशन है the straight line joining the pole and the centre of curvature of the mirror is called principal axis, is called principal axis. That means, this means ध्रुव तथा वक्रता केंद्र को मिलाने वाली सीधी रेखा को मुख्य अक्ष कहते हैं, प्रिंसिपल एक्सिस कहते हैं। ध्रुव तथा, अ, pole and centre of curvature को जो मिलाने वाली जो स्ट्रेट लाइन है उसको हम क्या बोलेंगे? Principal axis. Okay, understand? Next heading है बच्चों रेडियस ऑफ कर्वेचर। इसकी जो डिफिनेशन है the distance of the centre of curvature, the distance of the centre of curvature from the pole of the mirror is called radius of curvature. Of the mirror is called radius of curvature. इसकी, अ, दैट मीन्स, दैट मीन्स वक्रता केंद्र से ध्रुव तक की दूरी को, वक्रता केंद्र से ध्रुव तक की दूरी को वक्रता त्रिज्या कहते हैं, यानी रेडियस ऑफ कर्वेचर उसको कहते हैं। It is denoted by R, इसको हम कैपिटल आर से डिनोट करते हैं या कोई स्मॉल are से भी डिनोट करता है। अंडरस्टैंड? नेक्स्ट हेडिंग है बच्चों प्रिंसिपल फोकस। कौन सी हेडिंग है? प्रिंसिपल फोकस। प्रिंसिपल फोकस इसकी डिफिनेशन है the point on the principal axis at which light rays parallel to the principal axis after reflection from the mirror, from the mirror actually meet or appear to come from mirror is called principal focus, is called principal focus. It is denoted by capital F, capital F. Understand? This means मुख्य अक्ष पर वह बिंदु, मुख्य अक्ष पर वह बिंदु जिस पर प्रकाश की प्रमुख किरणें समांतर होती हैं, दर्पण से परावर्तन के बाद वास्तव में मिलते या आते हुए दिखाई देते हैं या प्रतीत होती हैं, तो उन्हें मुख्य फोकस कहते हैं, उन्हें मुख्य फोकस कहते हैं। इसे कैपिटल एफ से डिनोट करते हैं। इसको किससे डिनोट करते हैं? कैपिटल एफ से। नेक्स्ट एंड लास्ट हेडिंग बच्चों, फोकल लेंथ। इसकी डिफिनेशन है the distance of, the distance of the principal focus from the pole of the mirror is called the focal length, is called the focal length. That means मुख्य फोकस, मुख्य फोकस से ध्रुव तक की दूरी को, मुख्य फोकस से ध्रुव तक की दूरी को फोकस दूरी कहते हैं। It is denoted by small f, small f. Understand? Okay, thanks for watching this video. I hope you will like and subscribe this video. Okay, thanks for watching this video.